Hey lovers, कैसे हो? सालों बाद आपकी ex-girlfriend में आपको all किया और तुम बहुत जादा परिशान हो गए हो कि क्या करूँ? क्या उसे अपने लाइफ में दुबारा लेके आओ? क्या मैं उसे बातें कंटिन्यू रखूँ या फिर उसे ब्लॉक करता हूँ? इसी का solution इस वीडियो में है तो दिको सबसे पहले एक बात चांग दो किसे को block करना कोई solution नहीं होता जब तुम उसे block करते हो तो आपका जो दिमाग है तुम्हारा दिल और दिमाग तुम्हें बार बार post करता है कि उससे बात करता हूँ? क्या बोलना चाहती थी? बार बार तुम उसी चीज़ पर अटके रहोगे और frustrate होते रहोगे इसलिए block करना solution तो नहीं है तो क्या उसे एक second chance दे दिया जाए? अपने life उसे फिर से वापस ले आया जाए? क्या रात को घंटों घंटों से बात किया जाए? देखो ये solution नहीं है देखो दिल तुम तो कहेगा कि तुम उसे फिर से बात करना शुरू कर दो बढ़ तुम्हें दिमाग की सुन्वी है क्योंकि दिल तो बच्चा है जे वो हमेशा emotions के साथ चलता है बढ़ आपकी psychology और आपका दिमाग जो है तकि तुम परिशान नहों कियो से बात करें या फिर ना करें तो ले तो नम्बर वन चीज है कि जब वह call करती है तो तो मुझे इसका call करना चाहिए या फिर ने बात करूंगा तो मुझे पुरानी चीज़े है जो याद आने लगी पिर मैं बात होंगा तो सबसे पहले की बातें कंटिनिवसली ना करें और कॉल उठाने का, पीकप करने का एक प्रॉपर टाइम देखे, खुद को रेडी करें, तभी जाके कॉल करें बार-बार उसे call करने में, 10 बार, 11 बार, बार-बार वो frustrated हो, तुम frustrated ना हो, उसको एक ही बार में अपनी life में फिर से re-entry देना, एक ही call में सही नहीं है, सबसे पहली बात तो ये चानो कि क्यों आई है वो वापस, वो क्या चाहती, दुबारा relationship में आना चाहती है, सिर्फ तुम ना ही life का update चाहती है, ये सारी चीज़े पता करो, उसके बाद आपको number two, जो सबसे important काम है, वो करना है, देखो अकसर क्या होता है, कि X की बाते जो है, आप किसे से share नहीं करते, तो ये बात बिल्कुल गलत है, अपनी जितनी भी बाते हैं, जो आपको especially परिशान करती है, उ देखो अब उसकी बाते तो तुम सुन रहे हो, बाते भी कर रहे हो, लेकिन खुद का mood खराब मत करो, mood खराब करने की जोरत नहीं है, जो past है, वो past है, उसे recall करना छोड़ दो, क्या past के condition फिर से आईगी, देखो नहीं आ सकती, आप तुम aware हो चुके हो, तुम्हें पता है कि वो इंसान पहले मुझे किस कंडिशन में छोड़ के गया था, और जब वो मुझे छोड़ के गई थी, तो क्या उसकी बाद उसमें मेरी अपडेट लेनी चाही या फिर नहीं, या फिर वो मुझे डायटी ब्रेक अप तरके मुझे ब्लॉक करके चले गई, अगर वो ऐसा कर करती है, और काफी दिनों के बाद तुम्हारी हेल्थ का, तुम्हारी एमोशन का वो ख्याल नहीं करती है, उसके बाद काफी समय के बाद तुम्हारी पास आई है, तो दिखो उसके साथ ना समय खराब देनी की ज़रत नहीं है, क्योंकि वो सेलफिश लड़की है, वो तुम उसे बात करने आई है, मैंने बात किया, बड़ इसके बातों को इतना सीरियस नहीं लेना है। नमबर थ्री है, accept everything. देखो जो जैसा उसको accept करो. हाँ, एक समय था जब तुम उसके लिए मरते थे और उसकी सारी बाते तुमें अच्छी लगते थे और तुम एक उसरे के साथ क्या फी लंबा समय गुजारा, special moments भी हुए, एवन तुम ने physical relations भी बनाए, everything. बट उन चीजों को कोश्च ना सही नहीं है. जो past में हो चुका, उसे present में ठेक नहीं किया जा सकता. और उसको लेकर future के लिए सोचा भी नहीं जा सकता. तो सारी थी, बट अब नहीं है. इसलिए सब चीजों को accept करें और आगे बढ़ें. Accept करने से एक benefit और है कि जैसे accept करते हो, सारी चीजों को भूलना शुरू हो जाते हैं. अगर उस चीज की regret आप बार-बार करते रहोगे, पच्छता होगे, तो पच्छतावा हमेशा रहेगा और इसलिए सब चीजों को जैसे के तैसे accept करना सिखें. दोस्तों, ओवर थिंकिन से बचें. देखो, जब लटकी तुम्हारे माइन में बहुत सारी सवाल होते हैं. उसमें मुझे क्यों क्यों क्या? क्या उसको अपनी मिस्टेक का हैसास हो गया है? क्या वो मुझसे सॉरी कहना क्या वो मेरे लाइफ में दुबारा आना चाहती है? ऐसे सवाल दुनारी मन में बहुत सारे घूंगते रहते हैं. अब तुम इन सवालों को लेकि परिशान होते हों. तो अगर खबराओ मत, उससे डारेक्ली पूछू. अगर वो बखवास करती है तो उसकी बखवासों को मत सुनो. डायकली सवाल का जवाब वो क्या चाहती है? वो किस इंटेंशन से आई? जब तुम्हें इंटेंशन पदा चल गया, उसके बाद तुम देखो कि क्या वो इंसान भरोसा करने के लाइक है? अगर है तो तुम अपने दिल की बात सुनो, लेकिन दिमाग के साथ जो है जिसकी राय, जिसकी सजेशन एडवाइजस तुम्हारे लाइफ में काफी इंप्रूम्मेंट लाती है, तुम्हें रिलाक्स फील कराती है. मेरी बात मनू, ऐसा इंसान से अपने सारी बाते शेयर करने से तुम्हें जो प्रस्टेशन है, वो नहीं होगा, टाइम प्रस्टेश नहीं होगा और इमोशन हर्ड नहीं होगे. होप सो वीडियो काफी अच्छी लगी होगी, तेक लाइक का बटन जरूर दवाना और नेक्स वीडियो में मेरते हैं, थैंक्यू.